तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंटर की पढ़ाई अब हाई स्कूलों में होगी। तो सरकार के द्वारा काफ़ी ऐतिहासिक बड़ा फैसला लिया जा चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफ़ी बड़ी खबर है। जो भी छात्र मैट्रिक पास कर चुके हैं, इंटर में एडमिशन को लेकर के इंतजार कर रहे थे, तो अब जो है उनको जो है कि एडमिशन करवाने के लिए जो है कि कॉलेज नहीं जाना पड़ेगा। ये काफ़ी बड़ी खबर है और काफ़ी बड़ा कदम है सरकार की तरफ से। अब जो छात्र जिस हाई स्कूल से मैट्रिक पास कर चुके हैं उसका एडमिशन उसी हाई स्कूल में हो जाएगा। और इस बार आप लोग जान ही रहे हैं कि बीमारी की क्या स्थिति है, तो इस न्यूज़ को आपको हम विस्तार पूर्वक बताएंगे और इस न्यूज़ का एक एक पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपने इस न्यूज़ को देख भी लिया है, पेपर कटिंग को देख भी लिया है, तो अब इसके गहराई को समझिए कि क्या है। देखिए, इस न्यूज़ को हम विस्तार पूर्वक आपको हम बताएंगे। उससे पहले जो काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर है उनको हम आपको बताते हैं, उसके बाद इस न्यूज़ को भी हम आपको अच्छी तरीके से हम बता देंगे। तो देखिए, वीडियो का एक एक सेकंड काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपने सेकंड भर के लिए वीडियो को छोड़ दिया तो आप बहुत सारे जानकारी से वंचित रह जाएंगे, क्योंकि देखिए बताते वक्त कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी निकल जाती है जो सभी छात्रों के लिए काफ़ी अनिवार्य होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नामांकन में एसएलसी नहीं होगा अनिवार्य। तो अब जो है कि आप एडमिशन लेंगे तो एसएलसी अनिवार्य नहीं होगा। तो पहले समझिए कि ये एसएलसी क्या होता है। तो देखिए, एसएलसी, एस से होता है स्कूल, एल से होता है लिविंग और सी से होता है सर्टिफिकेट, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट। अब देखिए ये स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट क्या होता है। जैसे पहले आप लोग टीसी जानते थे, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट आपको मिलता था, तब आप अगली कक्षा में नामांकन लेते थे। तो उसी प्रकार से जो छात्र मैट्रिक पास कर जाते हैं, मैट्रिक पास कर जाते हैं उसको एसएलसी दिया जाता है कॉलेज में एडमिशन करवाने के लिए, यानी इंटर में एडमिशन करवाने के लिए। चाहे आप इंटर आर्ट्स में एडमिशन लीजिए कि साइंस में लीजिए या कॉमर्स में लीजिए, तो वही चीज़ ये एसएलसी है। तो पहले एडमिशन के समय ओरिजिनल एसएलसी ले लिया जाता था, लेकिन इस बार जो है कि आप एसएलसी नहीं भी जमा करेंगे तो आपका एडमिशन ले लिया जाएगा और उसके बाद बाद में जब आपको एसएलसी दिया जाएगा तब आप लोग जा कर के जमा कर दीजिएगा। तो इस अनिवार्यता को जो है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि ख़त्म किया गया है, यानी आपके पास एसएलसी नहीं भी है तो आप इंटर में एडमिशन करवा सकते हैं। तो चलिए अब उस न्यूज़ को हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पर अब न्यूज़ को विस्तार पूर्वक देखिए कि अब इंटर की पढ़ाई हाई स्कूलों में होगी। इंटर में नामांकन की प्रक्रिया शुरू होने के पहले बिहार बोर्ड ने हाई स्कूल नौवीं और दसवीं स्तर को इंटर की मान्यता दी है। तो जो भी आप लोग जानते ही हैं कि हाई स्कूल में नौवीं और दसवीं की पढ़ाई होती है, और पहले से कुछ ऐसे स्कूल थे जो टेन प्लस टू थे तो उसमें इंटर की भी पढ़ाई होती थी, लेकिन इस बार देख सकते हैं कि नौवीं और दसवीं स्तर के जो भी हाई स्कूल है उनको जो है कि इंटर की मान्यता दी है और एक कोड प्रदान किया गया है। इन स्कूलों को इंटर का कोड आवंटित किया गया है। और कि प्रदेश भर के लगभग 400 स्कूलों को प्लस टू में अपग्रेड किया गया है। तो लगभग जितने भी हाई स्कूल हैं तो उनको जो है कि टेन प्लस टू कर दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब मैट्रिक करने के बाद विद्यार्थी को अपने ही स्कूल में आगे की पढ़ाई कर पाएंगे। और स्कूलों को तीनों संकाय में 120 सीटों पर नामांकन के लिए बोर्ड ने अनुमति दी है। तो तीनों संकाय यानी आर्ट्स साइंस कॉमर्स हो गया, तो 120 यानी जो है कि 120 सीट जो है कि आपको साइंस में रहेंगे और उसके बाद 120 आर्ट्स में रहेंगे और 120 सीट आपको कॉमर्स में, यानी इतने सीटों पर जो है कि अब हाई स्कूल भी इंटर में एडमिशन ले सकते हैं। और कॉलेज में देखिए, कॉलेज में जो है कि आपको 532 सीट होते हैं, बहुत कॉलेज में 512 सीट होते हैं। तो कॉलेज में ज़्यादा सीटें होती है, लेकिन हाई स्कूल में 120 सीट मतलब सभी हाई स्कूल को दिया गया है। तो आप लोग जो भी छात्र चाहते हैं कि हम अपने हाई स्कूल में ही पढ़ें, अपने हाई स्कूल में ही नामांकन करवाएं, तो ये सभी छात्र अपने हाई स्कूल में एडमिशन ले लीजिए, इंटर में एडमिशन आप ले सकते हैं। तो ये काफ़ी बड़ी खबर है। अब छात्रों को जो है कि दूर नहीं जाना पड़ेगा और हाई स्कूल में पढ़ाई कर सकेंगे।